वामपंथी मीडिया लोगों में भ्रम फैलाने लगे हैं कि योगी आदित्यनाथ PM मोदी और अमित शाह की पसंद नहीं है और वो नहीं चाहते कि योगी UP सीएम का पद संभाले। लेकिन इसके इतर बीजेपी आलकमान के नेता बीएल संतोष ने अपनी रिपोर्ट में यह बता दिया कि UP चुनाव योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। टीएफआई पर आपका स्वागत है और मैं अनिमेश पांडे अब आपको बताऊँगा कि कैसे लिबरल मीडिया के एजेंडे को बीजेपी आलकमान ने फेल कर दिया है। उत्तर प्रदेश में 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने अभी से तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। पार्टी आलकमान लगातार प्रदेश इकाई के संपर्क में है, जिससे राज्य की राजनीतिक स्थिति का सही मूल्यांकन किया जा सके। वहीं इन सबसे इतर लेफ्ट लिबरलों द्वारा एक एजेंडा चलाया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कामकाज से संतुष्ट नहीं है। Left liberal media Modi Shah और योगी के बीच टकराव दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। इनका मानना है कि योगी की कुर्सी केवल संघ के कहने के कारण ही बची है, जो कि बिल्कुल बेबुनियाद बातें हैं, क्योंकि PM मोदी और अमित शाह दोनों ही संघ परिवार से आते हैं। ऐसे में मोदी योगी के बीच लड़ाई दिखाना लिबरलों की केवल एक कपोल कल्पित अवधारणा ही है। UP में चुनावों की तैयारियाँ और सरकार का फीडबैक लेने बीजेपी आलकमान के नेता बीएल संतोष लखनऊ क्या पहुँचे। लिबरल मीडिया समूहों ने यह कयास लगाना शुरू कर दिया कि पार्टी और PM मोदी दोनों ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रदर्शन से खुश नहीं हैं। इसको लेकर एक एजेंडा चलाया जाने लगा कि PM मोदी और अमित शाह कभी चाहते ही नहीं थे कि योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश की सत्ता संभाले, लेकिन संघ के दबाव के आगे मोदी शाह दोनों को ही झुकना पड़ा और योगी को UP का कार्यभार मिल गया। एनडीटीवी ने भी इस संबंध में एक प्रोपेगेंडा चलाया। योगी पर चल रहे स्वरचित कयासों के बाद जब पार्टी से संकेत मिल गए कि बीजेपी का चेहरा योगी ही होंगे, तो एनडीटीवी ने बड़ी चालाकी से अपनी हेडलाइन बदल दी। इन सारे कयासों के बीच लखनऊ में हुई बैठक के बाद यह तय हो गया कि उत्तर प्रदेश में भाजपा का चेहरा योगी आदित्यनाथ ही होंगे। बीएल संतोष द्वारा योगी की तारीफ और राधा मोहन सिंह का बेबाक बयान इस बात का प्रमाण है कि योगी की कुर्सी को कोई खतरा नहीं है। इसके विपरीत पूरे प्रकरण के बाद लेफ्ट लिबरल मीडिया ने एक और एजेंडा चलाना शुरू कर दिया है कि पार्टी में PM मोदी और अमित शाह तो योगी के नाम पर सहमत नहीं है, लेकिन संघ के दबाव के चलते ये सारे फैसले लिए जा रहे हैं और इन बेबुनियाद तर्कों के जरिए भाजपा के समर्थकों को असमंजस में डालने का प्रयास किया जा रहा है।
PM मोदी, अमित शाह और योगी आदित्यनाथ इनको लेकर टकराव की खबरें चलाने का मुख्य मकसद भाजपा के कोर वोटरों को पदभ्रमित करने का है। योगी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हमेशा से ही समर्थन प्राप्त रहता है। 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तत्कालीन भाजपा अध्यक्ष अमित शाह दोनों की पसंद योगी आदित्यनाथ ही थे। संघ की पसंद यदि योगी थे तो ये किसी को भी नहीं भूलना होगा कि PM मोदी और अमित शाह भी संघ की पाठशालाओं के विद्यार्थी हैं। यही कारण है कि भाजपा ने जातिगत रणनीति से इतर एक महंत को ये कुर्सी देकर एक साथ कई दांव चले थे। पार्टी राज्य में अपने हिंदुत्व के एजेंडे को धार देने के साथ ही योगी की सख्त छवि और कार्यशैली के जरिए उत्तर प्रदेश में बदलाव की कल्पना कर रही थी, जो कि बेहद सार्थक सिद्ध हुई है। योगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नक्शे कदम पर चलते हुए ही राज्य में बीजेपी के जनाधार को बढ़ाने और विकास की परियोजनाओं को बल दे रहे हैं, जो कि पिछले चार वर्षों के उनके कार्यक्रम की बड़ी उपलब्धि है। इसके विपरीत लेफ्ट लिबरल मीडिया प्रोपेगेंडा चलाने में व्यस्त है, लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। साल 2017 में विधानसभा चुनावों में भाजपा की प्रचंड जीत के बाद जब योगी आदित्यनाथ को सीएम पद के लिए चुना गया था, तो भी लेफ्ट लिबरल मीडिया ने आरोप लगाया था कि PM मोदी को नजरअंदाज करते हुए UP में संघ ने फैसला लिया और योगी को कुर्सी दी गई, जबकि ये केवल कपोल कल्पना ही है। इन लेफ्ट मीडिया संस्थानों का हमेशा से ही ये एजेंडा रहा है कि जब किसी संगठन के विरुद्ध विरोध के लिए कुछ भी तर्क ना बचे तो फिर उसके लिए अलग-अलग तरह की खबरें दिखाकर उन्हें प्रकाशित कर भ्रम फैलाया जा सके। अब ये लोग PM मोदी और योगी के बीच टकराव को दिखाकर भाजपा के कोर वोट बैंक को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, जो कि पूर्णतः बेबुनियाद और हास्यास्पद है।